परिचे क्या तुमने कभी सोचा है कि लड़किया लड़कों से भिन्न क्यों होती हैं? सर लड़किया और लड़के भिन्न इसलिया होते हैं क्योंकि उनकी शारीरिक संग्रचनाई भिन्न होती हैं हाँ, लेकिन यह भिन्नता उनके भिन्न जनन अंगों के कारण होती है हाँ, और ये अंग पुरुषों एवं स्त्रियों में अलग-अलग तरह के हार्मोन स्रावित करते है तुम सही कह रहे हो राहुल, आओ, आज पुरुषों एवं स्त्रियों में जनन अंगों के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त करें उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे पुरुष जनन अंगों की पहचान करना विविद्द पुरुष जनन अंगों की कार्य प्रडाली को समझना स्त्री जनन अंगों की पहचान करना विविद्द स्त्री जनन अंगों की कार्य प्रडाली को समझना पुरुष जनन तंत्र स्तन पाई पुरुष जनन तंत्र में निम्न सम्मिलित हैं पाह जनेंद्रिय, विर्षण कोश, शिष्ण, आंतरिक जनन अंग, विर्षण, सहायक लिंग नलिकाएं, वीर्य एवं ग्रंथिय स्रावन ले जाने के लिए वाहिनी, पुरुष जनन तंत्रों के दो प्रमुख कार्य है, शुक्राणु निर्मान, स्तरी जनन मार्ग में वीर निशेपित करना, विर्षण कोश, विर्षण कोश, चारिरिक आवरण की एक थैली होती है, जो निम्न प्रकार से जनन में सहायता करती है, वे विर्षण जो एक थैली में स्थित होते हैं, उन्हें विर्षण कोश कहते हैं, विर्षण कोश, विर्षणों के तापमान को साम प्रणान शरीर के तापमान से एक या दो डिग्री सेंटिग्रेट कम रखने में सहायक होता है। यह कम तापमान शुक्राणु निर्मान और संग्रहन के लिए आवश्यक होता है। शिष्ण शिष्ण पुरुष की बाहरी जनेंद्रिय है जो विशेश प्रकार के उतको का बना होता है जो वीर्य सेचन के दौरान शिष्ण के उतघर्षण में सहायता प्रदान करता है। शिष्ण का अंतिमभाग, शिष्ण मुंड कहलाता है, जो उतकों की एक धीली तवचा से ढका होता है, जिसे अगरिच्छत कहते हैं. व्रिशन व्रिशन संयोजी उतकों की परतों से घिरी अति कुंडलित नलिकाओं के बने होते हैं इन्हें शुक्रजनक नलिकाओं के मध्य में कोशिकाओं स्तरित होती हैं यह कोशिकाएं प्रात्मिक पुरुष लिंग हार्मोन, टेस्टेस्टरॉन और अन्य एंड्रोजन उत्पन्न करती हैं। शुक्र जनक नलिकाओं में शुक्राणूओं का निर्माण होता है। पुरुष मैथुन सहायक नलिकाएं। विरिशन जालिकाएं। शुक्र वाहिकाएं, अधी विरिशन, शुक्र वाहक। शुक्राणू इन नलिकाओं में निम्न तरीके से प्रवाहित होते हैं। ये नलिकाएं विरिशन से प्राप्त शुक्राणूओं का भंडारण तथा मूत्र मार्क से इनका बाहर की ओर परिवहन करती हैं। पुरुष सहायक ग्रंथियां पुरुष की सहायक ग्रंथियों के तीन समूह है शुक्राशे इनका स्राव प्रक्रिनिव एंजाइम, फल, शरकरा और प्रोस्टाग्लांडिस केल्शियम से युक्त होता है पुरस्थ ग्रंथियां इनका स्राव प्रतिसकंदक एंजाइमों और साइट्रेट से युक्त होता है बल्बो युरेथ्रल गरंथियां इनका स्राव शिष्ण में सनेहन प्रदान करने में सहायक होता है इन गरंथियों का स्राव शुक्रिय प्लाजमा का निर्माण करता है स्क्री जनन तंत्र स्क्री जनन तंत्र में निम्न शामिल है अंडाशय यानि मादा जनत अंडवाहिनी करभाशय करभाशय ग्रीवा योनी वहा जनेंद्रियत जिसमें भगोष्ट के दोसेट और योनी द्वार होता है एक जोडा स्कन ग्रंथियां अंडाशय यह अंडाणू और अंडाशयी हार्मोन उत्पन गरता है स्नायों के द्वारा गर्भाशय से जुड़ा होता है अंडाशय पीठी का परिधीय वलकुट और आंतरिक मध्यांश में विभक्त होता है प्रत्येक अंडाशय विभिन रोम कूप अंतर विष्ट करता है प्रत्येक रोम कूप में एक अंड कोशिका होती है जो पुटक कोशिकाओं से घिरी होती है अंड वाहिनी अंडोत सर्क पर अंडे को अंडवाहिनी या दिम्ब वाहिनी नलिका के कीप आकरती के द्वार के निकट उधर गुहा में धकेला जाता है अंडाशे के निकट दिम्ब वाहिनी की कीप जैसी आकरती कीपक कहलाती है कीपक की जालर अंडुत सर के दौरान अंडाशय से उत्सरजित अंडाणू को संग्रह करने में सहायक होती है पक्ष माभी अस्तर से होकर अंडा अंडवाहिनी से गर्भाशय तक जाता है गर्भाशय या एक मांस पेशिय उल्टी नाशपाती के आकार जैसा होता है जो गर्भावस्था के दौरान प्रून को सहारा देता है या उतको की तीन परत्का होता है परी गर्भाशय गर्भाशय पेशिस्तर और गर्भाशय अंतहस्तर गर्भाशय ग्रीवा यह गर्भाशय का सिरा होता है जो योनी में खुलता है ग्रीवा की गुहा को ग्रीवा नाल कहते हैं योनी यह पतली भित्ती वाला कक्ष होता है जहां मैथुन यानि संगमन के दौरान शुक्र संचित होता है योनी ग्रीवा नाल के साथ मिलकर जन्मन नाल की रचना करती है वहां जनेंद्रिय इन में सम्मलित है जगन शैल यह वसामय उतकों से बनी गद्दी सी होती है, जो जगन, पालों और त्वचा से ढखी होती है व्रिहत भगोष्ट यह योनी द्वार को घेरे हुए उतकों का मानसल वलन है लगू भगोष्ट यह व्रिहत भगोष्ट के नीचे सित एक जोड़ा वलन होता है योनिच्छद यह सम्वहनिय जिल्ली होती है, जो जन्म के समय से योनी द्वार को ढखे रहती है और अत्याधिक शारेरिक गद्विधियों या लैंगिक संबोग के दोरान फट जाती है भगशेफ यह एक छोटी अंगुली जैसी सन्रचना होती है, जो मूत्र द्वार के उपर तो व्रिहत भगोष्ट के उपरी मिलन बिंदू के पास्थित होती है स्तन ग्रंथी स्त्रियों का द्विती एक यौन अभिलक्षन है पुरुशों एवं स्त्रियों दोनों में पाई जाती है, लेकिन केवल स्त्रियों में ही ये कारेशील होती है स्थन ग्रंथियों के ग्रंथिल उतक 15 से 20 स्थन पालियों से बने होते हैं जिसमें दुग्ध स्तरावित करने वाली कूपिकाओं के कुछ होते हैं प्रतियक स्थन पाली की नलिकाएं मिलकर एक स्थन वाहिनी बनाती है जो अन्स्तन वाहिनियों से मिलकर एक चौड़ी स्तन तुम्बिका बनाती है, जो दुग्द वाहिनी से जुड़ी होती है, जिससे स्तन से दूध बाहर निकलता है। करने में भी सहायक है। सारांच आए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संशेप में दोहराए। पुरुष जनन तंत्र में एक जोड़े विरिशन, पुरुष यौन सहायक वाहिकाएं और सहायक ग्रंथियां तथा वाहा जनेंद्रियां होती हैं। विरिशन में अती कुंडलित शुक्र जनक नलिकाएं होती हैं, जो शुक्राणू उत्पन्न करती हैं। पुरुष वाहा जनेंद्रिय शिश्न कहलाती है। स्त्री जनन तंत्र के अंतरगत एक जोड़ा अंडाशय, एक जोड़ा अंडवाहिनी, एक गर्भाशय, एक योनी, वाहा जनेंद्रिय और एक जोड़ा स्तन ग्रंथियां सम्मिलित होती हैं। अंडवाहिनी, गर्भाशय और योनी स्त्री सहायक वाहिकाएं होती हैं। स्कन गरंथियां त्रियों का एक द्वितियक यौन अभी लक्षण है